हालो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल ऑलविज्जेए अभेख्स पर दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं फिलेक्सिवल विंडो के बारे में कि फिलेक्सिवल विंडों क्या होती है यह हमने open EDS कर लिया आपका यह देखिए और इसकी विंडों इतनी flexible होती है कि आप इसको यहां वहां कि कहीं पर भी मूब कर सकते हैं यह देखिए इस टाइप से आपका आ हम उ और अगर आपको इसको ठीक करना है दोस्तों क्योंकि बहुत लोगों के साथ प्राव्लम आती है कि इसको ठीक कैसे कि यह देखिए मैंने इस टाइप से आपका कर दिया निदी है और यह कर दिया है अब करना कि दोस्तों आपको तो आपने सिंप्ली यहां पर जाना है यह देखिए और यहां पर जाना है विंडो ले आउट में इसमें और प्रेस करना है यह पोर्शन आप देखने यह वाला पोर्शन आपने करना है मैं क्लिक कर देता हूं इस पर यह देखिए दुबारा हम उसी पर जाएंगे और यहां पर जाके आपने इस पोर्शन पर जाके नॉर्मल कर देना है तो यह आपकी विंडो ओटोमेटिक हो जाएगी आप इसको जाके इस साइड से तरह से अपनी सेटिंग कर सकते हैं और अपने ले आउट के हिसाप से इसको सेट कर सकते हैं दोस्तों आगे मैं आपको बताऊँगा कुछ और नई चीजे नई चीजों के बारे में जानकारिया सो प्लीज की वाचिंग माई टुटोरियल ओन दा यूट्यूब चैनल